दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं लेके आया हूं realme 10 series का एक ऐसा जबरदस्त स्मार्टफोन जो आज के टाइम के Realme के लेटेस्ट स्मार्टफोन को बीट करने की क्षमता रखता है। तो हम बात कर रहे हैं realme 10 की। ये एक 4G smartphone है जो कि शुरुआत में लॉन्च हुआ था चौदह हजार रुपए का, लेकिन दोस्तों आज की डेट में आपको ये स्मार्टफोन फ्लिपकार्ट से मिलेगा दस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का और अमेजन से अगर आप परचेज करोगे तो साढ़े तेरह हजार रुपए का, क्रोमा से आपको मिलेगा ये तेरह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का। तो आपको फ्लिपकार्ट पर ये स्मार्टफोन मात्र ग्यारह हजार रुपए का मिल रहा है दोस्तों। बाकी येलो कलर का बॉक्स जहां ब्लैक फॉन्ट में सारी डिटेल्स मेंशन मिलती है, मोबाइल का डिजाइन कहीं भी नजर नहीं आएगा। बैक साइड में हाईलाइट फीचर्स को मेंशन किया गया है, जिन्हें मैं वीडियो में आपको आगे बताऊंगा। बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। चैनल पे आए हो फर्स्ट टाइम सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियोस यहाँ पर आपको रेगुलर मिलती रहती है। तो यहाँ पर हमने बॉक्स ओपन कर लिया है। सबसे ऊपर एक मिनी बॉक्स नजर आ रहा है, a great story since the first leaf लिखा हुआ है। इसके अंदर आपको quick start guide, user manual के साथ फोन को सेफ्टी देने के लिए फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन का काफी सॉफ्ट कवर दिया गया है। इसके बाद स्मार्टफोन रखा हुआ है, इसे फिलहाल साइड रख के अंदर देखते हैं। तो यहाँ आपको एक बड़े साइज का 33 वोल्ट का सुपर वूक चार्जर मिल जाता है दोस्तों। 3 एम्पियर की आउटपुट रेटिंग आपको मैक्सिमम इस चार्जर से मिलती है और ये 28 मिनट में फोन को 50% चार्ज कर लेता है। इसके बाद टाइप सी यूएसबी केबल आपको मिलती है। केबल की लेंथ और क्वालिटी काफी बढ़िया मिल जाती है। हम आएंगे डायरेक्ट स्मार्टफोन पर, तो रैपर से आजाद करके आ गया जी इसका फ्रंट लुक हमारे सामने। इन एंड फील ये स्मार्टफोन ज्यादा बड़ा नहीं है, काफी कंफर्टेबल है। आप हाथ में इसे काफी अच्छे से कैरी कर सकते हो। बहुत ही स्लिम लाइट वेट है ये स्मार्टफोन। पंच होल डिस्प्ले आपको इसमें मिलती है। प्री अप्लाइड स्क्रैच गार्ड भी दिया गया है। तो करीब से भी देखिए दोस्तों, कुछ ऐसा आपको इसका फ्रंट साइड का लुक देखने को मिलेगा। वहीं बैक साइड का लुक भी देखिए, बिल्कुल फ्लैट प्लास्टिक बॉडी है जिस पर लाइट का रिफ्लेक्शन काफी कमाल का। मूवमेंट करें तो यहाँ पर हल्के से कलर चेंज होते हुए भी आपको नजर आएंगे, जो काफी बढ़िया लग रहे हैं। नीचे रियलमी की ब्रांडिंग, ऊपर आपको दो बराबर साइज के लेंस नजर आ रहे होंगे, जिसमें मेन कैमरा है 50 मेगापिक्सल का और दूसरा आपको एक डेप्थ सेंसर कैमरा मिलता है 2 मेगापिक्सल का विद एलईडी फ्लैश लाइट। और फ्रंट में जो ये पंच होल है इसके अंदर 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। अब दोस्तों फटाफट से इसे बूट कर लेते हैं और इसकी डिस्प्ले पे नजर डालेंगे। कॉर्नर आपको राउंडेड और यहाँ आते ही बिल्कुल फ्लैट। राइट साइड में पावर ऑन की, जस्ट ऊपर वॉल्यूम रॉकर्स, फिंगरप्रिंट सेंसर भी पावर ऑन की पर अटैच मिलता है। सेकेंडरी माइक नॉइस कैंसिलेशन के लिए आपको मिल जाता है। और इस साइड आपको मिलेगी SIM tray, SIM ejector tool की सहायता से इसे ओपन करके देख लेते हैं। ट्रिपल कार्ड स्लॉट मिल जाते हैं दोस्तों, दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों एक साथ लगा सकते हैं। स्प्लैश प्रूफ है स्मार्टफोन, हल्का फुल्का पानी मोबाइल का कुछ नहीं बिगाड़ने वाला। इसके अलावा बॉटम में आपको मिलेगा थ्री पॉइंट फाइव एम एम का audio jack, primary mic, charging jack और स्पीकर ग्रिल। तो फाइनली स्मार्टफोन को हमने फुली इंस्टॉल कर लिया है और अब इसकी जो ब्राइटनेस है इसे 100% ले जाते हैं ताकि डिस्प्ले और अच्छे से हमें देखने को मिल जाए। 1000 निट्स तक की पीक ब्राइटनेस आपको इस स्मार्टफोन में मिल जाती है।
डिस्प्ले में कलर्स बहुत बढ़िया आपको नजर आ रहे होंगे, क्योंकि यहाँ पर आपको सुपर एमुलेट डिस्प्ले दी गई है, जो कि आज के टाइम में Realme 11 5G हो या फिर Realme 11X हो, उसमें भी आपको IPS LCD मिलती है, सुपर एमुलेट नहीं दी गई है। यहाँ आपको मिल रही है। एज और बेजल्स को देखिए, कॉर्नर और ऊपर से कितने पतले बेजल्स दिए गए हैं, हल्की चिन्ह आपको यहाँ पर ज्यादा देखने को मिलती है। स्क्रीन टू बॉडी रेशो 90.8% का आपको मिल जाता है। इसके अलावा स्क्रॉल आप करोगे तो यहाँ पर आपको नजर आएंगी सारे के सारे एप्लीकेशन। कुछ प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन भी फोन में मौजूद हैं, हालांकि आप इनको अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं। टच स्मूथ मिल जाता है, 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आपको इस फोन में दिया गया है। मात्र 6.4 इंच की full HD plus super AMOLED display मिलती है दोस्तों आपको इसमें, जिसका एस्पेक्ट रेशो है twenty two nine, screen resolution ten eighty into two thousand four hundred pixel और पिक्सल डेंसिटी 411 PPI की मिलती है। इसमें कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोडक्शन दिया गया है। साथ ही आपको यहाँ पर 159.9 मिलीमीटर की हाइट, 73.3 मिलीमीटर की विड्थ और थिकनेस है इसकी 7.9 mm की और 178 ग्राम का है ये स्मार्टफोन, जिसके अंदर 5000 mAh की बैटरी भी लगी हुई है। सेटिंग ओपन कर रहे हैं तो यहाँ पर इंटरफेस कुछ ऐसा खुलेगा जहाँ सारे ऑप्शन आपको नजर आ रहे होंगे, WiFi, mobile network, Bluetooth connecting, connection and sharing, personalisation और होम स्क्रीन, लॉक स्क्रीन, सारा कुछ यहाँ पर आपको अच्छे से मिल जाता है सेटिंग के अंदर। हम चलते हैं अबाउट फोन सेक्शन के अंदर, तो Realme UI version 3.0 आपको इसमें दिया गया है। डिवाइस नेम मेंशन है, बगल में स्टोरेज सिक्सटी फोर जीबी का और यहाँ एक्सपेंडेबल मेमोरी वन टेराबाइट तक बढ़ा सकते हैं। ये स्टोरेज मीटर है दोस्तों, इसके अंदर आपका स्टोरेज जहाँ भी यूज हुआ है उसकी डिटेल्स मिल जाती है। इसके अलावा आपको इसमें इसके बाद रैम आपको मिलती है four G B, one G B virtual RAM. आप चाहो तो यहाँ पर रैम को सीधा दुगना कर सकते हैं और एट जी बी तक ले जा सकते हैं रैम एक्सपेंशन को ऑन करके। इसके अलावा स्टोरेज टाइप आपको U F S two point two और RAM type L P D D R four X दिया गया है। एंड्रॉयड 12 आपको इसमें मिलता है, हालांकि आजकल 13 मिल रहा है ज़्यादातर स्मार्टफोन में। इसमें आपको 2.2 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर और चिपसेट मीडियाटेक हीलियो जी नाइनटी नाइन का दिया गया है, जो बेस्ड है सिक्स एन एम के फैब्रिकेशन पर। माली जी फिफ्टी सेवन की ग्राफिक आपको इसमें मिल जाते हैं। अंततः स्कोर इसका 3,83,000 के आसपास चले जाता है। बाकी दोस्तों इसका कैमरा ओपन करके आपको दिखा देते हैं, तो जो भी परमिशन मांगे कैमरा अलाउ कर देते हैं ताकि हमारा कैमरा अच्छे से वर्क करे। तो ये देखिए दोस्तों, कैमरा क्लैरिटी में कोई शक नहीं, बहुत ही कलरफुल कैमरा आपको इसका मिल जाता है। जूमिंग पावर देखें तो ओनली टेन एक्स जूम सपोर्ट इसके कैमरा से आपको मिलेगा। फुल जूम होने के बाद भी इमेज के कलर घटते नहीं है, हालांकि इमेज हल्की सी फट जाती है। बाकी अगर आप चाहो तो बैकग्राउंड ब्लर कर सकते हैं पोर्ट्रेट का यूज करके, और वीडियो मोड में चेक करते हैं, आप इससे वीडियो शूट कर पाओगे टेन एटी पी में और सेवन ट्वेंटी।
में 30 FPS और 60 FPS का सपोर्ट भी आपको यहाँ पर दिया गया है दोस्तों। तो देख सकते हैं यहाँ पर फ्रेम रेट 30 FPS और 60 FPS आपको इसमें मिल रहा है। इसके अलावा स्ट्रीट मोड आपको मिलता है, नाइट मोड दिया गया है और अदर फीचर्स को देखें तो मोर सेटिंग में चलते हैं दोस्तों। तो pro mode, panorama mode, film mode, slow motion, time lapse, dual view video mode, text scanner और टिल्ट शिफ्ट जैसे ऑप्शन आपको इसकी कैमरा में मिल जाते हैं। फ्रंट सेल्फी कैमरा देखते हैं दोस्तों, तो ये यहाँ पर टाइम लिया इसने, फ्रंट कैमरा ने काफ़ी टाइम लिया। I think यहाँ पर फर्स्ट टाइम बूट हो रहा है स्मार्टफोन तो टाइम लेता ही है शुरुआत में। बाकी दोस्तों फ्रंट कैमरा बहुत बढ़िया मिल जाता है, कलरफुल कैमरा है, करीब से भी आपको दिखा देते हैं। तो मुझे पर्सनली काफ़ी बढ़िया लगा इसका front selfie camera. AMOLED display है तो थोड़े से कलर्स भी आपको बेटर देखने को मिल जाते हैं। तो फ्रेंड्स ये था ग्यारह हजार रुपए के अंदर आने वाला Realme 10 4G smartphone. लेकिन अब बात आती है मैं ये स्मार्टफोन परचेज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। दोस्तों अगर आपके यहाँ 5G network आ चुके हैं दोस्तों, तो अब तो आपको मैं बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूंगा कि आप इस स्मार्टफोन को परचेज कीजिए, क्योंकि 5G में आपको अलग एक्सपीरियंस मिलेगा, 4G में आपको अलग एक्सपीरियंस मिलेगा। तो आपको 5G ही स्मार्टफोन देखना चाहिए, क्योंकि आप ग्यारह हजार रुपये खर्च कर रहे हो और आजकल ग्यारह बारह हजार रुपये की रेंज में 5G smartphone तक आपको मिल जाते हैं। लेकिन जैसा कि हम जैसी जगह रहते हैं यहाँ तो अभी साल भर तक कोई भी यहाँ पर 5G network नहीं आने वाला दोस्तों, तो हमारे लिए यही स्मार्टफोन बेटर रहेगा। जहां जहां अभी 4G network चल रहे हैं तो 4G network में ग्यारह हजार रुपये की कीमत में एक बहुत बढ़िया डील मैं इस स्मार्टफोन को कहूंगा दोस्तों। दो कलर वेरिएंट में आता है ये, क्लेस व्हाइट कलर और रस्क ब्लैक कलर। तो ब्लैक कलर से बढ़िया आपको यही कलर लगेगा, क्योंकि ब्लैक कलर में काफी ज्यादा दाग आ जाते हैं और धूल उस पर साफ साफ दिखती है।